आप से विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टापिक में यूपी बीएड के विद्यार्थी जो अपना इंट्रेंस एक्जाम दो हजार चौबीस का पेपर देने के लिए जा रहे हैं। उनके लिए यह जीके के महत्तपूर्ण जितने भी प्रस्नवा काफी इंपॉर्टेंट हैं। तो यदि आप अभी तक इन टापिकों का अध्यन नहीं किये हैं तो अध्यन कर लिजिए क्योंकि यह जो टापिक हवा बेरी बेरी इंपॉर्टेंट है। और यदि आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आए बिना रुके हम सुरू करते हैं। पहला आपका प्रस्न है पाउधे किसके द्वारा सांस लेते हैं। अइंस्वर है पत्तियों के द्वारा। पाउधे किसके द्वारा सांस लेते हैं। तो पाउधे जो होते हैं पत्तियों द्वारा सांस लेते हैं। अगला है रानी लच्मी बाई की समाधी किस सहर में है। तो आपका सही उत्तर होगा ग्वालियर जो की मध्य परदेश में है। अगला है संबिधान की पर्थम बैठक कब हुई थी। 9 दिसंबर 1946 को इसके जो अध्यच थे संबिधान के डाक्टर राजेंदर परसाद थे और इसके जो आपके आस्थाई अध्यच थे डाक्टर सचिदानन सिनहा थे और प्रारूप समीत के अध्यच डाक्टर भीम राव अंबेडकर जी थे। अगला प्रत्न है अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ था एक अक्टूबर 1946 को हुआ था गाधी इरबिन समझावता कब हुआ था तो यह 1931 में हुआ था अगला है काकोरी ट्रेन डकैती का नायक कौन था जो पूरा विख्यात है काकोरी जो आपका ट्रेन कांड हुआ था इसके नायक कौन थे तो राम परसाद बिस्मिल जी थे। अगला है स्वाराज दल की अस्थापना किसने की थी तो इसकी अस्थापना मोती लाल नहरू और सी यार दासने की थी। असायोग आंदोलन के समय भारत में वाइसराय कौन था यानि भारत का गवर्नर कौन था तो उस समय लाड चेंप्स फोल्ड थे। गदर पार्टी की अस्थापना किस बर्स में हुई थी उन्नीस सो तेरा में। अगला है बंगाल बिहार से कब अलग हुआ। उन्नीस सो बारा में अलग हुआ था। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया था उन्नीस सो उन्तालिस में। भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई। तो यह आपका कैविनेट मिसन योजना के अनुसार इसका गठन किया गया। भारतिय संविधान सभा की प्रारूप समित के अध्यच कोन थे। तो यह आपके डाक्टर भीमराव अंबेड कर थे। संविधान की प्रारूप समित के समच प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा। तो पंडि जबाहलाल नहरू ने रखा था यह भारत के पर्थम पर्धान मंतरी थे। प्रेश की स्वातंतरता किस अधिकार में नहित है। तो यह आपका भासा स्वातंतर की अनुसार है। भारत के किस राज में समान नागरिक संहिता लागू है। तो यह आपका घोवा में कोई विध्यक धन विध्यक है या नहीं इसका निड़े कोन करता है। तो लोग सभा अध्यच करते हैं और बरतमान में सिरी ओम बिर्ला जी इसके अध्यच है। अगला है कानूनी विषय पर राज सरकार को कोन प्रामर्स देता है। तो एड़बोकेड जन्रल देते हैं। अगला आपका है उच्च न्याले के नया धीस। उच्च न्याले के नया धीसों की नियुक्ति कोन करता है। तो इनकी नियुक्ति जो होता वस्संसत के द्वारा होता है। भारत के किस राज में पहली बार गयर कांग्रेसी सरकार बनी थी। तो या आपका केरल में। भारतिय रिजरोब बैंक का राष्टिय करण किस बर्स हुआ था। तो एक अपरेल उनिस सो उन्चास को हुआ था। हिमालय परबत स्रिंखला किसका उदारन है। तो यह एक बलित परबत है या नया परबत भी कह सकते हैं। कोन सी परबत स्रिंखला बिस्व में सबसे बड़ी है। तो सबसे बड़ी आपकी आयन दीज परबत स्रिंखला है। अगला आपका प्रस्न है, कोन सी बिस्व की सरबाधिक गहरी जील है। कौन सी विश्य की सरबाधिक गहरी जील है, तो वहाँ आपका बैकाल जील है, जो की यूरोग महादीप में है, विश्य का सबसे उचा जल परपात है, तो वहाँ आपका एंग जील है, विक्टोरिया जल परपात किस नदी से संबंधित है, तो यह आपका जेम बेजी से संबंधित है, विश्य का सबसे बड़ा दीप कौन सा है, विश्य का सबसे बड़ा दीप कौन सा है, तो ग्रिन लैंड है, किस जीव को परसांत महासागर का चावराहा कहा जाता है, यह जीव नहीं दीप है, क्या है दीप, किस दीप को परसांत मह सागर का चावराहा कहा जाता है तो यह आपका हवाई दीप होगा। अगला आपका प्रस्ण है संसार की सबसे महत्पूर जहाजी नगर है जिसमें अधिक से अधिक जहाज जाते आते रहते हैं तो वह आपका स्वेज नहर है एनू जनजात कहाँ पाई जाती है या आपका जापान में पाई जाती है तो very important टापिक है आप सभी लोग इसको अच्छे से त्यार कर लें क्योंकि आपका जो इकजाम है वह जल्द ही होने वाला है आप से विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद